हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LEARNING NEED पर। और सबसे पहले तो बहुत सारा सॉरी क्योंकि क्लास जो है वो डिले हो रही है। Hindi TGT PGT की क्लास जिस उत्साह और जोश के साथ शुरू की गई थी वो बीच में कुछ ऐसी सिचुएशंस आई कि क्लासेस जो है वो कंटिन्यू नहीं हो पा रही थी। लेकिन अब पूरी कोशिश रहेगी कि क्लासेस जो है वो आपको प्रोवाइड कराई जाए। अगर कंटिन्यू नहीं भी मिलती है day by day, daily to daily, तो भी आपको क्लासेस रैंडम मिलेगी और रैंडम भी मिलेगी तो आपकी टाइमिंग वही रहेगी साढ़े सात बजे शाम को। तो एक बार प्लीज़ चेक कर लिया करिए। यूट्यूब बहुत बुरी तरह से मुझे परेशान कर रहा है, ये तो ना तो नोटिफिकेशन भेज रहा है ना इसको वीडियो को वायरल करता है, चाहे जितने अच्छे कंटेंट डाल दो। तो प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए और इसीलिए फिर मन भी नहीं लगता काम करने में, वरना है ना थोड़ा मोटिवेशन की ज़रूरत है, वो आप लोग करिए प्लीज़। तो चलिए देखेंगे यहाँ पे रीतिकाल का जो है परिचय हो चुका था, इसकी प्रवृत्तियाँ हमारी हो चुकी थी। अब रीतिकालीन कवि और उनकी रचनाएं, तो यहाँ पे बेसिक जो काफ़ी सारे कवि रहे हैं, इनमें से जो कुछ प्रसिद्ध कवि हैं जो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, हम उनका परिचय भी देखेंगे और उनके रचनाओं के नाम भी देखेंगे, क्योंकि पूछा जाता है कि ये रचना किसकी है, वो रचना किसकी है करके। तो चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन वन बाय वन। हम देखेंगे पहले जो कुछ प्रसिद्ध कवि हैं। तो देखिए सबसे पहले आ जाता है केशव, केशव दास कवि आते हैं। ये केशव दास नाम जो है जैसे ही रीतिकाल शब्द आता है ये नाम ऑटोमेटिकली ध्यान में आ जाता है, क्योंकि ये रीतिकाल के प्रवर्तक कवि माने जाते हैं। अब बात करते हैं इनकी भाषा की, तो इनकी भाषा बेसिकली ब्रज है और इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वो है कवि प्रिया, रसिक प्रिया, चंद्रिका, रामचंद्रिका, चंद्रिका, विज्ञान गीता, रतन बावनी, ठीक है, जहांगीर, जस वीर सिंह देव चरित। तो ये सारी इनकी रचनाएं हैं जो पूछी जाती हैं। आप फटाफट से स्नैपशॉट ले लीजिए ताकि आप बहुत आसानी से इसको रिवाइज़ कर सकें। मैंने सब क्लीन कर दिया है, स्नैपशॉट ले लीजिए फटाफट से। ओके, चलिए आगे आगे बढ़ेंगे। चिंतामणि त्रिपाठी, इनके बारे में काफ़ी कुछ है देखिए जानने के लिए। जितना जिसके सबके बारे में जितनी जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर पाई हूँ उतना मैंने यहाँ पे किया है फिलहाल। चिंतामणि त्रिपाठी, तो इनका जन्म जो है वो टिकमापुर गांव में हुआ था संवत सोलह सौ छाछठ में, ठीक है। टिकमापुर ये कानपुर ज़िले में आता है, ठीक है, उत्तर प्रदेश कानपुर। तो इन्होंने अपने ग्रंथ में कहीं कहीं अपना नाम जो है मणिमाला भी लिखा है। ये बा-, ये पॉइंट एक बा-, इनके बारे में इंपॉर्टेंट हो जाता है। मणिमाला भी नाम इनका चिंतामणि जी का कहीं कहीं है, इन्होंने खुद मेंशन किया हुआ है। अब रामचंद्र शुक्ल जी ने इन्हें रीति काव्य का प्रवर्तक माना है। वैसे अगर प्रश्न आता है आपका कि रीतिकाल का प्रवर्तक किसे कहा जाता है, केशव दास जी को माना गया है। बट अगर रामचंद्र शुक्ल ने रीति काव्य का प्रवर्तक किसे माना है ऐसा आता है तो चिंतामणि त्रिपाठी हैं। कंफ्यूज नहीं होइएगा, बहुत थोड़ा सा डिफरेंस है, याद रखना है। भाषा इनकी ब्रज है। शाहजी भोसला, शाहजहाँ, दारा शिकोह इनके आश्रयदाता हुए, इनके ही आश्रय में ये रहे हैं चिंतामणि त्रिपाठी। इनकी कुछ रचनाएं हैं जिसमें ये एक बहुत सबसे प्रसिद्ध रचना आप कह सकते हैं इसको। वैसे तो सारी ही प्रसिद्ध ही हैं, बट ये बहुत ज़्यादा फेमस है, कवि कुल कल्प तरु।
पिंगल, काव्य विवेक, काव्य प्रकाश, रस मंजरी, श्रृंगार मंजरी, रस विलास, कृष्णचरित, कवित्व विचार, छंद विचार, पिंगल, ये सारी इनकी जो है प्रमुख रचनाएं हैं। अब ये जो आपको याद रखना है वो क्या याद रखना है, एक तो ये वाला पॉइंट बहुत अच्छे से याद रखना है, ये वाला पॉइंट याद रखना है कि उन्होंने अपना नाम मणिमाला लिखा है। जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था, ये बेसिकली पूछा नहीं जाता है, पर फिर भी आप इसको याद कर लीजिए क्योंकि पूछा जा सकता है। अब रचनाएं याद रखनी है आपको, ठीक है, रचनाओं से प्रश्न बनते हैं। आते हैं मतिराम। अब देखिए इनका जन्म भी टिकमापुर गांव में ही हुआ था। इनका भी जन्म टिकमापुर में क्यों हुआ था, क्योंकि भाई ये चिंतामणि के भाई ही हैं, तो ये चिंतामणि और भूषण के भाई थे, चार भाई थे ये, ठीक है। तो अब इनकी भाषा भी ऑब्वियसली वही रहेगी, जाहिर सी बात है, भाई भाई हैं तो। मतिराम का विस्तृत जीवन परिचय, इनकी जो जीवनी मिलती है हमें अच्छे से, वो सबसे पहले हिंदी नवरत्न नाम के ग्रंथ में मिलती है, जिसका सोर्स एक्चुअली शिव सिंह सरोज था। शिव सिंह सरोज के बारे में मैंने आपको बताया हुआ था, शिव सिंह सेंगर की रचना है, तो उसमें जो है उस ये उसका आधार है शिव सिंह सरोज, जिसके आधार पे हिंदी नवरत्न ग्रंथ जो है वहाँ पर आपको मतिराम का विस्तृत जीवन परिचय सबसे पहले देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मेन ध्यान दीजिएगा, और भी ग्रंथों में मिलेगा, लेकिन सर्वप्रथम की अगर बात करते हैं तो हिंदी नवरत्न में मिलता है। इनके आश्रयदाता जहांगीर थे, कुमायूं नरेश ज्ञानचंद थे, राव भाव सिंह हाडा थे, स्वरूप सिंह बुंदेला, ये सभी इनके आश्रयदाता हुए। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वो है ललित ललाम, छंद सार, रस राज, साहित्य सार, लक्षण श्रृंगार, मतिराम सतसई, फूल मंजरी, अलंकार पंचशिका। तो ये इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जिनको आपको याद रख लेना है, जिसका बेसिकली जब पूछेगा तो नाम ही पूछेगा कि ये रचना जो है किसके द्वारा रचित है, या निम्न में से कौन सी रचना एक मतिराम द्वारा रचित है या नहीं है। मतलब प्रश्न निगेटिव में भी आता है, पॉजिटिव में भी आता है। चलिए देखेंगे नेक्स्ट भूषण। तो अभी आप मैंने ऊपर बताया था कि ये भी भाई ही हैं, तो इनका जन्म भी जाहिर सी बात है टिकमापुर गांव में ही हुआ 1613 में। इनकी भाषा जो है वो ब्रज थी, वही बात हो गई, वही जगह है, स्थान वही है, भाषा भी वही होगी। इनकी सभी रचनाएं मुक्तक शैली में है, एक पॉइंट ये आपका हो जाता है। भूषण की सभी रचनाएं मुक्तक शैली में प्राप्त की जा होती हैं। रामचंद्र शुक्ल ने इन्हें हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि माना है। यहाँ से प्रश्न बन चुका है कि रामचंद्र शुक्ल ने निम्न में से किसे हिंदू जाति के प्रतिनिधि कवि के रूप में माना है, तो भूषण को माना है, याद रखना है इस पॉइंट को। शिवाजी और छत्रसाल इनके आश्रयदाता हुए थे। इनकी अगर प्रमुख रचनाओं की बात करते हैं तो शिवराज भूषण, भूषण उल्लास, दूषण उल्लास, भूषण हजारा, शिवा बावनी, छत्रसाल दशक, ठीक है। अब देख, देख लीजिएगा ये जो है ये इनके आश्रयदाता ही थे।
इस वजह से ऑब्वियसली इनके ग्रंथ में इनका भी नाम आया हुआ है, ठीक है। तो ये सारी रचनाएं हैं जो इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं। इसके बाद आ, आ जाते हैं भिखारी दास, एक नाम आ जाता है रीतिकालीन कवियों में। तो इनका जन्म ट्योंगा प्रतापगढ़ में हुआ था, ये भी उत्तर प्रदेश में है, हम सबको पता ही होगा, काफ़ी प्रसिद्ध है। हिंदू पति इनके आश्रयदाता थे, हिंदू पति सिंह इनके आश्रयदाता थे और इन्होंने सर्वप्रथम हिंदी काव्य परंपरा, भाषा, छंद, तुक आदि पर विचार किया था। सर्वप्रथम हिंदी काव्य परंपरा, ध्यान दीजिए, भाषा, छंद, तुक आदि पर इन्होंने ही विचार किया था। हिंदी रीतिकाल का अंतिम प्रसिद्ध आचार्य इन्हें माना जाता है। हिंदी रीतिकाल का अंतिम प्रसिद्ध आचार्य इन्हें माना जाता है। अब थोड़ा सा देख लीजिएगा, मिश्र बंधु विनोद जो एक रचना थी जिसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, तो मिश्र बंधुओं ने पूर्वालंकृत काल का सबसे बड़ा आचार्य, देखिए इन्होंने क्या किया था, रीतिकाल को अलंकृत काल नाम दिया था मिश्र बंधुओं ने, ठीक है, मिश्र बंधु विनोद में। तो वहाँ पे इन्होंने उस अलंकृत काल को यानी रीतिकाल को भी दो भागों में बांटा, एक पूर्वालंकृत काल और एक उत्तरालंकृत काल। तो पूर्वालंकृत काल का सबसे बड़ा आचार्य इन्होंने चिंतामणि को माना है, जबकि उत्तरालंकृत काल का सबसे बड़ा आचार्य इन्होंने भिखारी दास को माना हुआ है। तो ये आपको याद रखना है, पूर्वालंकृत काल का पूछा जाए मिश्र बंधुओं के अनुसार तो आचार्य चिंतामणि, और उत्तरालंकृत काल का पूछा जाए तो भिखारी दास जी। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हम देख लेते हैं। तो काव्य निर्णय, श्रृंगार निर्णय, रस सारांश, शतरंज शतिका, शतरंज के खेल से संबंधित है ये, शब्द नाम प्रकाश, विष्णु पुराण भाषा, छंदार्णव पिंगल, ये कुछ इनकी प्रसिद्ध या मुख्य रचनाएं जिन्हें आप कह सकते हैं वो हैं। देखिए इतना कुछ टाइप करने में टाइम लगता है इसी वजह से, और कुछ रीजंस थे मैंने आपको इन्फॉर्म किए थे दूसरी दूसरी क्लासेस में, जिस वजह से क्लासेस नहीं हो पा रही थी। But I will try as more as possible आपको प्रोवाइड कराई जाएगी क्लास। एक बार लाइक प्लीज़ कर दीजिएगा, मोटिवेशन की बहुत ज़रूरत है इस वक्त। इनका जन्म देखिए देव, एक्चुअली इनका पूरा नाम देवदत्त था, ठीक है, देव नाम आपको मिल सकता है कहीं पे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, इनका पूरा नाम देवदत्त है। इनका जन्म सोलह सौ तिहत्तर में इटावा में हुआ था और इनकी भाषा ब्रज है। रीतिकाल के कवियों में एकमात्र देव जी ही हैं जिन्होंने निर्गुण भक्तों की तरह जाति पाति और ऊंच नीच का विरोध किया है। अब इनके काव्य का जो मूल विषय रहा है वो श्रृंगार रहा है। अब थोड़ा सा हम इनके बारे में कुछ देख लेते हैं कि शिव सिंह सेंगर ने इनका, इनकी चुनाव की संख्या, इनकी चुनाव की संख्या नहीं, इनकी रचनाओं की संख्या, मिसटाइपिंग है, इनकी रचनाओं या ग्रंथों की संख्या बहत्तर बताई है शिव सिंह सेंगर ने। जबकि रामचंद्र शुक्ल जी ने hindi sahitya ka itihas जो उन्होंने लिखा है उसमें इनकी तेईस रचनाओं का वर्णन किया है। हालांकि वर्तमान में इनकी पंद्रह रचनाएं ही उपलब्ध हैं। तो अगर ये पूछता है रामचंद्र शुक्ल जी ने कितनी रचनाओं का hindi sahitya के इतिहास में वर्णन किया है या कितनी रचनाओं को माना है, तो तेईस रचनाओं का, ठीक है। ओवरऑल बहत्तर शिव सिंह सेंगर के अनुसार। कुछ प्रमुख ग्रंथ जो हैं वो हम देख लेंगे। रस विलास, भवानी विलास, भाव विलास, कुशल विलास, जाति विलास, प्रेम पचीसी, प्रेम तरंग, प्रेम चंद्रिका, काव्य रसायन, ये सब इनकी कुछ प्रसिद्ध रचनाएं हैं जिन्हें आपको याद कर लेना है। स्नैपशॉट लेते ही चलिए, बाकी आपको जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो जैसे आप अभी आपने ऊपर देखा होगा कि ऊपर अभी जो हम लोगों ने प्रीवियस क्लास लिया है वो भी इसमें इंक्लूडेड है इसी pdf में। इसे pdf है ही नहीं अभी ये, अभी ये डॉक्स फाइल है, डॉक्यूमेंट फाइल है जिसे मैं एडिट करके और आगे टाइप कर रही हूँ। कंप्लीट होने के बाद शेयर किया जाएगा Telegram Channel पे, आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। पद्माकर पे आते हैं। पद्माकर जी, इनका जन्म बांदा में हुआ था तेरह सत्रह सौ तिरपन में। रघुराव अप्पा, पारीक्षित, जगत सिंह, भीम सिंह, दौलत राव सिंधिया, ये सभी इनके आश्रयदाता रहे थे। ये कुछ नाम हैं इनके, करीब दस आश्रयदाता रहे हैं, ठीक है। ये एक जगह टिक नहीं पाते थे, इस वजह से इनके काफ़ी सारे आश्रयदाता रहे हैं। तो ये कुछ प्रमुख नाम हैं आश्रयदाताओं के। इनकी भाषा पर बुंदेलखंडी का विशेष प्रभाव देखने को मिलता है। ग्वालियर में ये रहे हैं तो जाहिर सी बात है बुंदेलखंडी का प्रभाव देखने को मिलेगा। हितोपदेश का अनुवाद इन्होंने किया है ग्वालियर में रह के, यहाँ पे मैंने मेंशन नहीं किया है लेकिन ये पॉइंट था तो मैंने बता दिया। इन्हें हिंदी साहित्य में पचासा शैली का प्रवर्तक माना जाता है। दिस इज़ इम्पॉर्टेंट लाइन, ये थोड़ा महत्वपूर्ण है, देख लीजिए इसको। हिंदी साहित्य में पचासा शैली का प्रवर्तक। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं पद्माभरण, हिम्मत बहादुर, जगत विनोद, प्रबोध पचीसी, राम रसायन, विनोद पचासा, गंगा लहरी, यमुना लहरी, ठीक है। स्नैपशॉट फटाफट से लीजिए। चलिए ठीक है, अभी देख लेते हैं नेक्स्ट अमीर दास। इनकी भाषा ब्रज है। इनकी जो जितनी इन्फॉर्मेशन इनके बारे में है वो मैं यहाँ पे बता दूं कि अमीर दास की जो प्रमुख रचनाएं हैं जो पूछी जाती हैं, जो पूछी जा सकती हैं, वो हैं सभा मंडन, वृत्त चंद्रोदय, वज्र राजविलास, सतसई, अमीर प्रकाश, वैद्य कल्प तरु, ये इंपॉर्टेंट है, वैद्य कल्प तरु याद रखिएगा, श्री कृष्ण साहित्य सिंधु। श्रीपति पे आते हैं तो इनकी प्रमुख रचनाएं हैं कवि कल्प द्रुम, सरोज कालिका, काव्य सरोज, विक्रम विलास, अनुप्रास विनोद, अलंकार गंगा। कुलपति मिश्र, तो इनका जन्म आगरा में हुआ था और राम सिंह इनके आश्रयदाता थे। आगरा उत्तर प्रदेश में है, हम सबको पता है, इसके बारे में कौन नहीं जानता। इनकी प्रमुख रचनाएं संग्राम सार, रस रहस्य, नखशिख, द्रोण पर्व, मुक्ति तरंगिणी, ये सारी इनकी प्रमुख रचनाएं रही हैं। सोमनाथ की रचनाओं की बात करते हैं तो रस पीयूष निधि, सुजान विलास, श्रृंगार विलास, पंचाध्यायी, कृष्ण लीलावती, माधव विनोद, ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। पंचाध्यायी ध्यान दीजिएगा, सोमनाथ की रचना है। निहाल कवि, इनकी रचना है साहित्य शिरोमणि, जो बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। इसके अलावा फिर और भी कुछ कवि और उनकी प्रसिद्ध रचनाएं जो रीतिकालीन रचनाएं हैं उनको हम देख लेते हैं। कालिदास वधु विनोद, कालिदास हजारा, सूरति मिश्र काव्य सिद्धांत है इनका, वैरीसाल का भाषा भरण है, रसरूप तुलसी भूषण, बेनी का नवरस तरंग, रसिक गोविंद का रसिक गोविंद दानंद घन, प्रताप साही का व्यंग्यार्थ कौमुदी, तोष तोष निधि नाम इनका जैसे मिलता है आपको, तोष भी कहीं लिखा मिल सकता है, तोष निधि भी मिल सकता है। सुधा निधि इनकी रचना है। सुखदेव मिश्र की रसायनों रचना एक बहुत प्रसिद्ध है। जसवंत सिंह भाषा भूषण और दूल्हा कवि कुल कंठाभरण, ठीक है, कवि कुल कंठाभरण याद रख लीजिएगा इसको। तो ये कुछ प्रसिद्ध कवि थे, कुछ प्रसिद्ध रचनाएं थीं जो ज़्यादा पूछी जाती हैं। कुछ कवि जिनके बारे में ज़्यादा डिटेल से पूछा जाता है वो उनकी डिटेल्स भी मैंने आपको प्रोवाइड करा दी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर आप चैनल पे न्यू हैं प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.